नमस्कार दोस्तों, और कैसे हैं आप सब। तो भाई 2022 में कितने सारे फोन लॉन्च हो चुके हैं और ऐसे में ओप्पो कैसे पीछे रहता। तो भाई ओप्पो ने लॉन्च कर दिया है अपना OPPO K10 and ये आता है दोस्तों स्नैपड्रैगन 680 के प्रोसेसर के साथ और ओप्पो के AI photo suit के साथ। और इनका जो दोस्तों टैगलाइन है वो है live without limits. And basically दोस्तों ये जो फोन है ये लिमिटलेस फीचर्स के साथ आता है। और अगर फोन की स्पेक्स की बात करूं तो इस प्राइस में सुनने में तो काफी बढ़िया डील लग रही है। आपको मिलता है AI enhance camera feature जो कि बेसिकली ओप्पो के फ्लैगशिप डिवाइस में आती है, लेकिन अब आपको OPPO K10 में भी मिलेंगी। उसी के साथ साथ आपको डायनेमिक रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन मिल जाएगा, ओप्पो ग्लो डिजाइन और बहुत कुछ। तो भाई आइए स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। चलिए शुरू करते हैं हम टेक की बात गाइडिंग टेक यानी gt Hindi के साथ। तो चलिए दोस्तों अनबॉक्स करते हैं। ये है OPPO K10 and यहाँ पे हमारे पास 6GB with 128GB वाला जो वेरिएंट है वो है। तो आइए इसको अनबॉक्स करते हैं। इसको दोस्तों बाद में खोलेंगे, सबसे पहले हम नजर डालते हैं इस डिवाइस पे and just look at it. तो अनरैप करते हैं। तो दोस्तों देखने में तो काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है एंड इस पे बाद में नजर डालेंगे, पहले देखते हैं कि आपको बॉक्स में और क्या क्या मिलता है। तो इसके नीचे दोस्तों आपको ये पावर एडाप्टर मिल रहा है, काफी ज्यादा ड्यूरेबल है। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको एक टाइप A to type C का जो केबल है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इसके बाद इस लीफलेट के अंदर देखते हैं तो यहाँ पे आपको सिम इजेक्टर टूल, कुछ डॉक्यूमेंटेशन और ये एक प्रीमियम केस देखने को मिल रहा है। तो ये थे दोस्तों इस फोन के इनबॉक्स कंटेंट एंड यहाँ पे मैं इसको बस ऑन कर देता हूँ, जल्दी से सेटअप कर लेता हूँ, तब तक मैं आपको इस फोन के और फीचर्स के बारे में बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस फोन के बिगेस्ट हाईलाइट से, जो कि है इसका 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने थोड़े बहुत शॉट्स लिए थे जब मैंने इस फोन को यूज किया, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो कलर्स दोस्तों यहाँ पे वाइब्रेंट है एंड शॉट्स भी काफी डिटेल है। अब पोर्ट्रेट मोड देखो दोस्तों, ओप्पो के फोन्स का हमेशा से स्ट्रॉन्ग रहा है एंड यहाँ पे भी पोर्ट्रेट मोड काफी अच्छा काम कर रहा है। अब ओप्पो की तरफ से दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत बढ़िया नाइट मोड भी देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह की नाइट फोटोज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। And to be honest for the first impressions they look quite promising. इसी के साथ साथ आपको OPPO K10 में मिलता है 16 मेगापिक्सल का AI selfie camera. तो हार्डवेयर तो दोस्तों इस फोन में आपको अच्छा मिल ही रहा है, बट इसके साथ साथ फीचर्स भी है, जो सॉफ्टवेयर फीचर्स है वो भी आपको बहुत सारे मिल रहे हैं। आपको मिलता है HDR portrait का support and low light conditions में भी शॉट लेने के लिए 360 डिग्री की जो फिल लाइट है वो आपको मिल जाएगी। इसी के साथ साथ दोस्तों आपको इस फोन में मिलता है ओप्पो का AI photo suit, जिसमें आपको AI night flare portrait, AI palette and AI natural retouching जैसे फीचर्स भी मिलते हैं। अब इसके बाद दोस्तों अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो ओप्पो कहता है कि आपको इसमें सीमलेस केयर फ्री परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। तो स्पेक्स के मामले में आपको यहाँ पे 6GB या 8GB RAM choose करने का ऑप्शन मिलता है विद 128GB of storage.
प्लस यहाँ पे आपको micro SD slot for expansion भी मिल जाएगा, जहां पे आप 1 टेराबाइट तक का जो माइक्रो SD card है वो लगा करके इसकी जो मेमोरी है वो एक्सपैंड कर सकते हैं। वैसे अगर एक्सपेंशन की बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पे आपको up to 5 GB of virtual RAM भी देखने को मिलता है। एंड ये दोस्तों आपको ओप्पो के जो रैम एक्सपेंशन फीचर है वहां पे ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों अगर प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon 680 का जो प्रोसेसर है वो देखने को मिल जाएगा। तो बेंचमार्क्स आपके सामने स्क्रीन पे है। एंड अगर दोस्तों मैं अपनी जो normal day to day usage जो अभी तक मेरे को देखने को मिला है उसकी बात करूं तो यहाँ पे जो लैग्स हैं वो नहीं है और गेम्स भी दोस्तों स्मूथ चल रहे हैं, चाहे वो COD हो या फिर BGMI। अब नेक्स्ट अगर दोस्तों बैटरी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको मिलती है 5000 मिली एम्पियर की बैटरी, जो on a normal day to day usage 1.5 दिन से 2 दिन आराम से चलेगी। और चार्जिंग के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है 33 वॉट का सुपर वॉक चार्जर, जो कि आपको बॉक्स के अंदर ही मिल रहा है। अब अगर मैं चार्जिंग स्पीड की बात करूं तो 33 वॉट का जो आपको इसमें इन बॉक्स चार्जर मिलता है, उसमें अगर आप इसको सिर्फ 5 मिनट के लिए चार्ज करते हैं तो लगभग 3 घंटे, 3.5 घंटे एंड इवन 3 आवर्स 40 मिनट्स का जो आपको कॉल टाइम है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अगर हम डिस्प्ले की तरफ बढ़ते हैं तो OPPO K10 में आपको मिलता है 6.59 इंचेस का फुल HD plus display. ये काफी वाइब्रेंट डिस्प्ले है एंड कलर्स भी अच्छे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ आपको मिलता है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, जो कि अभी यूज करने में काफी स्मूथ लग रही है। अब दोस्तों ये जो फोन है ये अडेप्टिव रिफ्रेश रेट के साथ आता है, मतलब ऐसा नहीं है कि भाई ये हमेशा 90 हर्ट्ज पे इसको सेट करना है, ये automatically like the AI works automatically behind the screen, ताकि ये अपने आप डिटेक्ट कर सकता है कि ठीक है भाई 90 हर्ट्ज है, बहुत स्मूथ एनिमेशन कब चाहिए। अगर आपको वीडियोस देख रहे हैं तो वहां पे आपको वो 90 हर्ट्ज नहीं चाहिएगा, तो वो अपने आप स्केल डाउन कर लेगा। तो जिससे क्या होगा कि जो बैटरी है वो ज्यादा लास्ट करती है and at the same time आपको ऑप्टिमल परफॉर्मेंस मिलती है जब भी आपको चाहिए। अब दोस्तों इसके बाद अगर मैं फोन के डिजाइन की बात करूं तो यहाँ पे आपको मिलता है एक स्टाइलिश अर्गोनॉमिक फोन। ओप्पो इसे ओप्पो ग्लो डिजाइन का नाम दे रहा है एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग दोस्तों ये शायद आपको काफी ज्यादा अट्रैक्टिव भी लगे। It is a blended glossy and matte material design जो देखने में अच्छा तो है ही, बट फिंगरप्रिंट्स भी यहाँ पे ज्यादा अट्रैक्ट नहीं करता है। अब दोस्तों ये जो फोन है ये दो कलर्स में आता है, ब्लैक कार्बन ऑफकोर्स जो आप खरीद सकते हो, और ये दोस्तों है ब्लू फ्लेम एंड ये लगभग 189 ग्राम्स के आसपास इसका जो वेट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा and it's very light weight and जिसके कारण दोस्तों ये जो डिवाइस है काफी ज्यादा अर्गोनॉमिक मुझे लगा यूज करने में। इसके अलावा अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो OPPO K10 में आपको मिलता है IP54 की rating for dust and water resistant and brand की तरफ से दोस्तों यहाँ पे क्लेम है कि जो फोन है काफी ज्यादा वेल बिल्ड है एंड उनके इंटरनल ड्रॉप टेस्ट में काफी ज्यादा स्टर्डी परफॉर्मेंस इसने दी है। अगर कनेक्टिविटी की बात करूं तो यहाँ पे आपको मिलता है एक डुअल सिम कार्ड का स्लॉट एंड उसके साथ साथ आपको मिलता है 3.5 mm का हेडफोन जैक भी। अब इसके अलावा दोस्तों अगर मैं OS की बात करूं तो यहाँ पे आपको मिलता है ओप्पो का कलर OS and यहाँ पे जो वर्जन है वो है कलर OS 11.1।
जो आपको आउट ऑफ the box मिलता है। एंड ये काफी ज्यादा ऑप्टिमाइज देखने को लगा। जैसे कि मैंने परफॉर्मेंस के लिए ऑलरेडी कहा है, एज सच मुझे यहाँ पे कोई इशू देखने को नहीं मिली है। मैंने कोई लैग्स वगैरह भी नोटिस नहीं किया है जितने भी मैंने अभी थोड़ा बहुत इसको यूज़ किया है। एंड फीचर्स के मामले में ColorOS is one of the best Android skins out there. यहाँ पे आपको एयर जेस्चर्स और फ्लेक्स ड्रॉप जैसे जो फीचर्स हैं वो भी देखने को मिलते हैं। एंड इसके अलावा दोस्तों जो मेरा फेवरेट है वो है anti peeking notification features, which really helps to enhance my privacy. मतलब प्राइवेसी के मामले में काफी ज्यादा बढ़िया फीचर है। अच्छा दोस्तों एक और बात है, वैसे तो आपको इस फोन में काफी बढ़िया लाउड स्पीकर देखने को मिलता है, बट ओप्पो ने साथ में लॉन्च करा है Oppo Enco Air 2। तो जरा दोस्तों इसके भी बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं और क्विक नजर डाल देते हैं कि आपको इस बॉक्स के पैकिंग में क्या देखने को मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, इसको जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं। एंड I think जैसा मैंने सोचा था, वो सुपर क्यूट यार। तो ये है दोस्तों Oppo Enco Air 2। आपको एक ट्रांसलूसेंट लिड यहाँ पे देखने को मिल रही है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है कुछ पेपर वर्क। तो अभी तो दोस्तों इसको साइड करते हैं एंड इसे मैं यूज करूंगा फॉर सम टाइम। तो ये है दोस्तों all new Oppo Enco Air 2 buds। And generally अगर हम इस प्राइस सेगमेंट की बात कर रहे हैं तो Oppo का जो Enco TWS है वो बहुत ही ज्यादा हाईली रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स में से एक है। एंड I already feel कि ये बड्स भी कोई कम नहीं होने वाले। तो भाई थोड़ा इसको यूज तो करके देख लेता हूं। तो जैसा आपको देख के पता चल गया होगा कि एक्सपीरियंस तो काफी बढ़िया था। और अगर मैं स्पेक्स की बात करूं तो यहाँ पे आपको 13.4 mm का ड्राइवर मिलता है, जिसकी ट्यूनिंग काफी अच्छी लगी है मुझे। मुझे बड्स का डिजाइन काफी ज्यादा कंफर्टेबल लगा एंड इसमें आपको एक स्नग फिट मिलता है। बाकी यहाँ आपको इन कॉल नॉइस कैंसिलेशन का फीचर भी देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया हो सकता है आजकल जैसे हम लोग कॉल्स वगैरह ले रहे हैं। एंड फाइनली दोस्तों back to the Oppo K10 and ये था हमारा Oppo K10 का unboxing and first impression video. Overall I'd say कि डिवाइस काफी ज्यादा प्रॉमिसिंग है and can definitely be considered. अब Oppo दोस्तों बहुत सारे फोन लॉन्च कर रहा है at the budget price range, जहां पे आपको काफी ज्यादा बढ़िया कैमरा फीचर्स देखने को मिल रहे हैं। And K10 is definitely one of the best value for money phones with a balance of best in class features that you can buy under rupees 20,000. तो दोस्तों इस फोन के जो बाय लिंक्स हैं मैं आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उसके साथ साथ जो बेस्ट ऑफर्स आपको इस फोन में मिलेंगे उसकी भी दोस्तों जानकारी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। वैसे इस फोन का रिव्यू वगैरह भी हम करेंगे, तो प्लीज अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं। एंड हमारे अगले वीडियो तक के लिए दोस्तों गुड बाय।